नाइन्थ नवंबर 1989 की रात में जब लोगों को लगा कि फाइनली Berlin वॉल को गिराया जा सकता है और लोग ईस्ट से वेस्ट जर्मनी के अक्रॉस ट्रैवल कर सकते हैं, तब ईस्ट जर्मनी में हजारों की संख्या में लोग check point charlie के पास जमा हो गए और गार्ड से बैरियर खोलने की डिमांड करने लगे। और दूसरी तरफ हजारों की संख्या में वेस्ट जर्मन्स ईस्ट जर्मन्स का welcome करने के लिए खड़े थे और चार घंटे की जद्दोजहद के बाद गार्ड्स को फाइनली बैरियर ओपन करना पड़ा और 30 साल के बाद फ्रीली लोग वेस्ट और ईस्ट जर्मनी के अक्रॉस ट्रैवल कर सकते हैं। तो आज हम आपको ले जाने वाले हैं check point charlie, पर उससे पहले हम होटल जाके Hotel tour करेंगे और उसके बाद मूव करेंगे check point charlie की तरफ।
तो हम हैं हमारे होटल पे जहाँ पे हम Berlin में स्टे कर रहे हैं। तो ये है ओकाक होटल और अभी चलिए हम आपको थोड़ा होटल का बाहर से और अंदर से दोनों का व्यू करवाते हैं।
Welcome. चलिए हम आपको अपना होटल दिखाते हैं एकदम बारीकी से एक एक चीज़, because हम लोग भी अभी जस्ट पहुंचे हैं तो हम लोग साथ में मिलके देखते हैं, ठीक है। तो पहले बाथरूम दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये बाथरूम है नॉर्मल, ये हेयर ड्रायर दिया हुआ है और हैंड वॉश दिया हुआ है और इधर नॉर्मल टॉयलेट, तो टाल दिए हुए हैं और बेदिंग एरिया के लिए इधर आना पड़ेगा। ये है बेदिंग एरिया अपना ग्लास वाला। So we have shampoo and everything, that's good. Okay, अब आते हैं अंदर। ये है जिसको ये लोग किचनेट बोलते हैं। एक्चुअली एक्चुअली में हमने पता क्या है, हमने बुक किया था कि जिसमें किचन भी हो, पर इसमें किचन नहीं है, तो यही इनका किचनेट है। I don't know हम उसका क्या करने वाले हैं। थैंकफुली इलेक्ट्रिक केटल है और तो हमारा कुछ तो काम हो जाएगा, पानी वानी कॉफ़ी तो एटलीस्ट बन जाएगी। और वाइन ग्लासेस हैं, दो दो नॉर्मल ग्लासेस हैं एंड ये खाली है। ये छोटा सा मिनी रेफ्रिजरेटर है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, क्योंकि हम कुछ खाना घर से लेके आए हैं जिसको हमको इसमें डालना है तो हमारे थोड़ा काम आ जाएगा। डस्टबिन,
और ये मिरर है, <laughs> हमारे कैमरामैन का फेस रिवील हो जाएगा और ना। अब ये है बेडरूम, ठीक है। और हमने ऑलरेडी अपना लगेज ला के रख दिया है, अपना छोटू बैग। और ये है कबर्ड, दो तकिए रखे हुए हैं इसमें, और दैट्स इट। हाँ, ये लॉकर, लॉकर दिया हुआ है। एंड ये टीवी है जिसको हमने अभी ऑन करके नहीं देखा है। एंड कोई आई डोंट नो, अगर क्रोमकास्ट होगा तो ठीक है, हम कुछ देख सकते हैं, वरना तो जर्मन चैनल्स आएंगे। और अब देखते हैं व्यू। ओह, तो बाहर से एकदम मस्त पेड़ पौधे दिख रहे हैं आपको, हरियाली दिख रही है, कुछ लोग के घर भी दिख रहे हैं। और ये फोन दिया हुआ है ऑर्डर वॉर्डर करने के लिए, ब्रेकफास्ट का टाइमिंग वगैरह है। एंड दैट्स ऑल। तो ये है Berlin में हम लोग दो दिन स्टे करने वाले हैं, तो दो दिन के लिए हमारा घर है ये Berlin में।
अब हम पहुंचने वाले हैं check point charlie. और ये एरिया को देख के पता है एकदम जैसे लगता है ना कि किसी पुराने चौक या किसी पुरानी जगह में आप पहुंच गए हो। एकदम सकरी सकरी सी गलियां आपको दिखेंगी और सामने की आप बिल्डिंग देखो, ये बिल्कुल भी रियल बिल्डिंग नहीं दिख रही है, ऐसा लग रहा है किसी ने किसी बिल्डिंग का पोस्टर लगा दिया हो। काफी अनरियल ये एक्चुअल में देखने में भी लगती है।
तो अभी हम लोग खड़े हैं check point charlie के सामने और आप जैसा कि देख सकते हैं कि कितने लोगों ने, पता प्रॉपर लाइन लगी हुई है और लोग लाइन लगा के उस पे सामने फोटो खिंचा रहे हैं। ये, अ, जब यहाँ पे ना वेस्ट जर्मनी और ईस्ट जर्मनी दोनों अलग-अलग थे तो उस टाइम पे तीन मेजर चेक पॉइंट्स थे, अल्फा, ब्रावो और चार्ली। तो check point Charlie is one of those three. और इसी चेक पॉइंट के थ्रू, जैसे अपने यहाँ पे नहीं टोल टैक्स टाइप नहीं होता, वैसे ही चेक, इसी चेक पॉइंट के थ्रू अगर किसी को, अ, वेस्ट से ईस्ट या ईस्ट से वेस्ट ट्रैवल करना होता था तो इसी चेक पॉइंट के थ्रू के अक्रॉस जाके वो ट्रैवल करते थे।
एक चीज़ नोटिस कीजिए कि ये कार्स जो जा रही हैं कितनी पुराने ज़माने की कार्स लग रही है ना। ये देखिए आइंस्टीन कैफ़े, कितना इंटरेस्टिंग नाम है ना इसका। और हमने नोटिस किया कि ये काफ़ी प्रोमिनेंट लोकेशन जैसे check point charlie, Alexander Platz पे आपको मिलेगा।
तो पता है घूमते घूमते बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए हम लोग, तो हमने सोचा कि थोड़ा रेस्ट ले लेते हैं, पॉज ले लेते हैं, कुछ खा लेते हैं। तो मैकडी में हम लोग आए, एक कोक ऑर्डर किया और देखिए क्या लिया है। अब वेजिटेरियंस को <laughs> इसके अलावा और क्या मिलेगा सच में। और ऑप्शंस थे पर रिस्क नहीं लेना था, तो हमने, उम, फ्रेंच फ्राइज ले लिया। अभी ये खाते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट, बैठे कहाँ हैं, सामने है check point charlie. Check point charlie के सामने हम लोग बैठ के आराम से अपना फ्रेंच फ्राइज और कोक एंजॉय करेंगे। पता है नॉर्मली ना फ्रेंच फ्राइज के साथ ना यहाँ पे Germany में मैकडी में सॉस नहीं मिलता, तो हम पहले झेल चुके थे इसलिए हमने ऑर्डर किया है। और गेस कीजिए इस सॉस का प्राइस कितना है। इस सॉस का प्राइस कितना है? इस सॉस का प्राइस पैंतीस रुपए।
पैंतीस रुपये।
ये, ये, ये पिल्ले से सॉस का प्राइस पैंतीस रुपए, सोचो भाई। और हमें डर लग रहा है ना कि ये कहीं हवा में उड़ ना जाए। Life in Germany. पता है एक चीज़ मैंने नोटिस की, अभी जैसे मैं ये खा रही हूँ, पीछे का ऐड देखिए, ऐसे लग रहा है ना कि अंकल हमको दिखा रहे हैं कि हम भी खा रहे हैं सेम चीज़, और हमसे इंस्पायर होकर ये ऐड बनाया है। ये देखिए मुझे गौरैया दिखी, कहाँ दिखती है गौरैया आजकल, और भी Germany में तो बिल्कुल भी मुझे नहीं दिखी कभी। जैसा कि आप मेरे पीछे वो बोर्ड देख सकते हो, you are leaving the American sector. मतलब जैसे ही आप ये चेक पॉइंट क्रॉस करोगे तो आप ये अमेरिकन सेक्टर को छोड़ के सोवियत यूनियन के सेक्टर में पहुंच जाओगे, यानी कि ईस्ट Germany में पहुंच जाओगे।
जो बोर्ड मैंने आपको प्रीवियस सीन में दिखाया उसी बोर्ड के दूसरे साइड पे देखिए लिखा है you are entering the American sector. मतलब सोवियत यूनियन से जो लोग check point charlie क्रॉस करेंगे उनको ये बोर्ड दिखेगा that they are entering American sector. और इस साइड पे अमेरिकन, अ, सोल्जर की फोटो लगाई गई है।